बालों को घना व छोटे बालों को तेज़ी से लंबा करने का बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक तरीका आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। यदि आपको भी हेयर ग्रोथ की प्रॉब्लम है, बॉल्डनेस की प्रॉब्लम है, गंजापन आने लगा है दोस्तों, या फिर बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, बालों में वॉल्यूम नहीं है, तो इन सब चीज़ों को दूर करने का बहुत ही बढ़िया आपको एक मैजिकल हेयर ऑयल बनाना बता रही हूँ, जो कि 100% वर्क करेगा। और यदि आप इसका रेगुलर यूज करेंगे दोस्तों तो बालों का झड़ना बिल्कुल बंद होगा, बालों की ग्रोथ फास्ट होगी, बालों में थिकनेस आएगी, बालों में वॉल्यूम आएगा दोस्तों। और बहुत ही सिंपल है इस ऑयल को बनाना। तो इस ऑयल को बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है प्याज। कोशिश करें लाल छिलके वाला प्याज लें दोस्तों। तो लाल छिलके वाले प्याज में हाई अमाउंट में सल्फर होता है और सल्फर होने के कारण ही बालों का टूटना रुकता है, बालों का झड़ना रुकता है, हेयर फॉल की समस्या बिल्कुल ही रुक जाती है। बाल जो हमारे पतले हो चुके हैं दोस्तों उनमें घनापन आना स्टार्ट होता है प्याज का रस लगाने से। और प्याज के रस में जो सल्फर होता है दोस्तों, यही सल्फर कोलेजन टिश्यू के प्रोडक्शन को इम्प्रूव करता है, जो बालों को लंबा बनाने के लिए आवश्यक है। मतलब जो कोलेजन टिश्यू होता है दोस्तों वो बहुत ही उसके मतलब तेजी से वह इम्प्रूव होता है, उसका प्रोडक्शन तेज होता है दोस्तों, और बाल हमारे लंबे होते हैं। साथ ही साथ प्याज का रस लगाने से ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है और ब्लड सर्कुलेशन यदि हमारे स्कैल्प में फास्ट होगा दोस्तों तो हेयर ग्रोथ भी फास्ट होगी। प्याज को आपको बारीक बारीक काट लेना है। ये देखिए इस तरह से आप प्याज को काटें। बहुत से वीडियो में हम लोग ने बताया है दोस्तों कि प्याज का तेल बनाना। आज मैं आपको जो ये मैजिकल हेयर ऑयल बनाना बता रही हूँ दोस्तों, बिल्कुल अलग तरीके से बता रही हूँ, 100% इफेक्टिव है। आप सप्ताह में दो बार या तीन बार जब भी आप लोग हेयर वॉश करते हैं, आप इस तेल को रात भर लगा कर रखें। कुछ दिन आप इसका इस्तेमाल करें, उसके बाद मुझे कमेंट करके जरूर बताइए क्या आपके बालों का झड़ना रुका या नहीं, और 100% बालों का झड़ना रुकेगा। एक ऐसा ऑल इन वन जादुई तेल बनाने का तरीका है दोस्तों ये, जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे आपके बाल जित कितने भी झड़ रहे हों, कितने भी पतले हो गए हों, या उम्र से पहले बाल सफेद होने लगे हैं, रूखे और बेजान हो गए हैं दोस्तों, तो उन बालों में जान आएगी, सफेद बालों की समस्या हल होगी, क्योंकि प्याज में भरपूर मात्रा में जो सल्फर होता है, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, और एंटीऑक्सीडेंट एंटी फंगल प्रॉपर्टी होने के कारण हमारे स्कैल्प पर कोई भी इंफेक्शन नहीं होने देता है। डैंड्रफ की समस्या हल होती है, प्री मैच्योर हेयर की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। दूसरी चीज दोस्तों, यहाँ पर आपको लेना है लौंग। आप सोच रहे होंगे अरे लौंग क्यों लिया है, लौंग भी हमारे बालों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। हेयर ग्रोथ होती है और हमारे स्कैल्प पे जो इरिटेशन होता है दोस्तों, कई बार हमें बहुत ज्यादा खुजली होती, ईचिंग होती है, वह प्रॉब्लम भी दूर करती है लौंग, क्योंकि लौंग में एंटीबैक्टीरियल एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होती है दोस्तों, डैंड्रफ की समस्या को भी दूर करती है। कई बार बाल टूटने का कारण है हमारे स्कैल्प में बहुत ज्यादा डैंड्रफ होना।
इस ऑयल को बनाने के लिए आप इन तीनों में से कोई भी ऑयल ले सकते हैं। सरसों का तेल ले सकते हैं, तिल का तेल ले सकते हैं आप, या ऑलिव ऑयल ले सकते हैं, या कुछ नहीं दोस्तों तो आप यहाँ पर कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। इन तीन से चार तेल जो मैंने बताए, तिल का तेल, सरसों का तेल, ऑलिव ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल आप ले। यहाँ पर मैं इस वीडियो में ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। ऑलिव ऑयल बहुत ही अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, बालों की जड़ों को मजबूत करता है, हेयर फॉलिकल को बढ़िया नरिशमेंट देता है। और जब हमारे बालों को, बालों की जड़ों को पोषक तत्व मिलते हैं, न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, तो बाल हमारे जड़ से मजबूत होते हैं। और जब बाल जड़ से मजबूत होंगे तो अपने आप हेयर फॉल की समस्या दूर होगी। एक प्याज लिया है, आप देख सकते हैं बारीक काट लिया है। लौंग लेना है आपको, कम से कम आठ से दस लौंग का यहाँ पर इस्तेमाल करना। इस तेल को हम बनाकर रखेंगे दोस्तों, ये तेल खराब नहीं होगा। और सप्ताह में तीन बार खूब अच्छी तरह से मसाज करें दोस्तों। आप इस ऑयल को लगाने, स्कैल्प की, बालों की लंबाई पर लगाएं, आप देखेंगे कि बालों से जुड़ी हुई हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम बिल्कुल ही दूर होगी। आपका स्कैल्प जो है फ्रेश रहेगा। साथ ही साथ सिर में जो खुजली होती है, ये लौंग डालने से सिर की खुजली बिल्कुल खत्म होगी। बाल लंबे होंगे, बाल काले होंगे, बालों में घनापन आएगा दोस्तों, बालों की ग्रोथ फास्ट होगी। तो एक कांच की बॉटल लेना है, प्लास्टिक की बॉटल में इस ऑयल को नहीं बनाना है दोस्तों, आपको कांच का ही जार लेना है। कोई भी कांच की बरनी आप ले सकते हैं, साफ सुथरी बरनी ले लें। एक बारीक कटा हुआ प्याज डालें और इसी प्याज में अब आपको मिलाना है लौंग, कम से कम आठ से दस लौंग आप मिलाएं और फिर इस बॉटल में आपको डालना आपके पसंद का तेल। प्याज जो होता है दोस्तों, ये हमारे हेयर, बालों के टेक्सचर को इम्प्रूव करता है, नेचुरल कंडीशनर की तरह काम करता है प्याज का रस। और साथ ही साथ जो हमारे बाल कमजोर हो जाते हैं उन बालों को बहुत अच्छी तरह से मजबूती देता है, सफेद बालों की समस्या दूर होती है। बालों में बहुत अच्छी शाइन ऐड करता है ओनियन जूस, ओनियन का ऑयल। बाल जो होते हैं हमारे मतलब मजबूत होते हैं, बालों में बहुत अच्छा घनापन आता है दोस्तों। तो प्याज बालों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। यहाँ पर मैंने ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया दोस्तों, एक बार आप ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल करें। बालों की थोड़ी सी केयर जरूर करें दोस्तों, बहुत अच्छा होता है। आप चाहें तो नारियल तेल भी ले सकते हैं, परंतु इस ऑयल को हम अपने लिए ही बना रही हूँ, अपनी बेटियों के लिए बना रही हूँ। मैं हमेशा हर्बल चीजों का ही इस्तेमाल करती हूँ, नेचुरल प्रोडक्ट का ही इस्तेमाल करती हूँ। और आप भी बालों के लिए कोशिश करें घर का बना हुआ शुद्ध तेल का ही इस्तेमाल करें दोस्तों। यह तेल हंड्रेड परसेंट शुद्ध है, बाजार के तेल से सौ गुना ज्यादा अच्छी तरह से यह वर्क करेगा। अब आपको क्या करना है, कम से कम दो से तीन दिन तक के आपको इसे धूप में रखना है, छांव में नहीं रखना है। अभी तो गर्मी का मौसम है, धूप बहुत तेज है, तो सुबह की धूप में आप इसे रख दें, दोपहर तक, शाम तक रख दें।
दो से तीन दिन में जो प्याज आप सफ़ेद सफ़ेद देख रहे हैं ना, अभी सॉफ्ट हो जाएँगे इस तेल में दोस्तों। प्याज का सारा नेचुरल ऑयल जो होता है, लौंग का जो सारा पोषक तत्व होता है, वह इस तेल में आ जाएगा। और इस तेल से जब आप अपने स्कैल्प की मसाज करेंगे दोस्तों तो आपके स्कैल्प को बहुत अच्छा पोषण मिलेगा, बहुत अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे और इससे बालों का झड़ना तुरंत ही रुकेगा। बीच बीच में एक बार आपको इस तेल को हिला देना है। तो आज दूसरा दिन है, आप देख सकते हैं प्याज की रंगत बदल गई है, लौंग तेल में अच्छी तरह से फूल गई है। और ये देखिए प्याज आपको निकाल कर दिखा रही हूँ, प्याज का कलर चेंज होने लगा है। तो खूब अच्छी तरह से मैंने इसे चम्मच से मिक्स कर दिया और वापस इसे अपने टेरिस पर धूप में छोड़ दिया है। अपने आप ही इसे हम पकने देंगे, हमने कोई गैस का इस्तेमाल नहीं किया है, कोई भी तेल को पकाया नहीं है। सिर्फ ऑलिव ऑयल में प्याज को डुबाकर रखना है, लौंग को डुबाकर रखना है। दस लौंग डाली है मैंने दोस्तों यहाँ पर, आप देख सकते हैं। बीच बीच में इसे हिलाते रहें, दो से तीन दिन आप इसे हिलाते रहें और धूप में ही रखें तो ये तेल जल्दी पक जाता है धूप की गर्माहट से। और इस तेल को बाद में आपको छान कर अपने स्कैल्प पर लगाना है। जो कमजोर बाल है ना दोस्तों, उन कमजोर बालों में भी जान आ जाएगी और बालों का टूटना रुकेगा। बालों से जुड़ी हुई सभी तरह की समस्याएँ जो हैं वह दूर होंगी, बालों का झड़ना बिल्कुल ही रुक जाएगा। प्याज में भरपूर मात्रा में विटामिन ए होता है, विटामिन बी होता है और साथ ही होता है विटामिन सी। तो आज तीसरा दिन है, आप देख सकते हैं प्याज बिल्कुल ट्रांसुलेंट से हो चुके हैं और मैंने इसे छान लिया है और ये हमारा प्याज का और लौंग का जो तेल है ये बनकर तैयार है। और ये जो हर्बल ऑयल बना है, ऑल इन वन जादुई तेल जो है, बिल्कुल एक मैजिक की तरह आपके बालों के लिए वर्क करेगा, इतना ज्यादा ये फायदेमंद है। प्याज प्याज की स्मेल कई लोगों को पसंद नहीं होती, आप चाहें यदि कोई सा भी एसेंशियल ऑयल है सिर्फ खुशबू के लिए दोस्तों, नहीं है आपके पास एसेंशियल ऑयल तो आप ना डालें, है तो जरूर डालें, केवल एक ड्रॉप। ये देखिए मैंने भी सिर्फ एक से दो ड्रॉप भी डाल सकते हैं। तेल की क्वांटिटी यहाँ पर मैंने ज्यादा बनाकर रखी है क्योंकि ये तेल बहुत ही फायदेमंद है। तो आप देख सकते हैं मैंने भी थोड़ी ज्यादा भर के ही ये बॉटल बनाई है। दो बूंद एसेंशियल ऑयल इसलिए डाला है दोस्तों ताकि जो प्याज की बैड स्मेल है, कई बार हम लोग नहीं लगाते, बच्चे लगाना पसंद नहीं करते हैं, खासकर लड़कियां लगाना पसंद नहीं करती हैं, इसलिए मैंने इसमें एसेंशियल ऑयल डाला है। आपके पास नहीं है तो ना डालें। बस अब इस तेल को लेते जाना है, बहुत अच्छी तरह से बालों पर लगाना है। तो अभी आप देख सकते हैं मेरी बेटी के बालों में तो खैर तेल उसने पहले, थोड़ी देर पहले ही लगा लिया है। अब आपको इसका सही तरीका बता रही है कि मसाज करते हुए ही लगाना है। मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है और हमारी हेयर ग्रोथ फास्ट होती है। जितनी अच्छी बालों की केयर करेंगे बाल उतने ही हेल्दी रहेंगे। कम से कम पाँच से सात मिनट तक हल्के हल्के हाथों से मसाज करें, कभी भी बहुत रगड़ कर मसाज नहीं करना है।
सिर में आगे की तरफ करें, पीछे भी जरूर मसाज करें। कई बार हम लोग आगे आगे तेल लगाते हैं और पीछे बालों में तेल नहीं लगाते हैं। पूरे बालों की लंबाई पर लगाएं तो जब हमारा स्कैल्प क्लीन रहेगा, कोई इन्फेक्शन नहीं होगा दोस्तों, तो अपने आप हेयर फॉल की समस्या रुकेगी। बालों को जब प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, पोषक तत्व मिलेंगे, तो अपने आप ही वे मजबूत होंगे। बस बालों में घनापन आएगा। वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही हो दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को सब्सक्राइब जरूर करें। और ये जो मैंने आपको जादुई तेल बनाना बताया है, 100% वर्क करेगा। बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक नुस्खा है दोस्तों, जिसमें मैंने बिल्कुल अलग तरीके से प्याज के एक्सट्रैक्ट को, लौंग के एक्सट्रैक्ट को इस ऑयल में मिक्स किया है। तो आप इसे जरूर ट्राई करें। बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याएं हल होंगी और बाल आपके हेल्दी होंगे। इसके साथ ही 2 आंवला प्रतिदिन खाएं, पानी ज्यादा से ज्यादा पिएं।